हरियाणा की राजनीति में आजकल काफ़ी हलचल है, लगातार चर्चाएं BJP जेजेपी गठबंधन को लेकर चल रही हैं। प्रभारी भी जो BJP के हैं वो काफ़ी सक्रिय हैं और उन्होंने कुछ निर्दलीय विधायकों से मुलाकात की थी दिल्ली में, उनमें से एक सोमवीर सांगवान जी थे, हमारे साथ हैं। सोमवीर जी, आपकी विप्लव देव जी से मुलाकात हुई, मुलाकात हुई, क्या बात हुई?
ऐसे माननीय विप्लव देव जी ने हमारे को बुलाया था, एक शिष्टाचार भेंट थी। प्रदेश की राजनीति, प्रदेश की सरकार के कैसे सुधार किया जाए और ज़्यादा सुविधा कैसे प्रदान की जाए, उसके विषय में हमारी मुलाकात हुई और एक बेहतरीन सौहार्दपूर्ण माहौल के अंदर मीटिंग हुई।
हाँ सर, आजकल जेजेपी और BJP के बीच काफ़ी तनाव देखने को मिल रहा है, बयानबाजियां चल रही है, गठबंधन को लेकर सवाल हो। ऐसे में ये मुलाकात को लेकर क्या लगा रहे हैं लोग कि निर्दलियों के साथ ही BJP आगे जाने की तैयारी कर रही है?
ऐसा लोग अपने एंगल से सोचते हैं। जिस प्रकार दोनों पार्टियों का, जेजेपी और BJP का जो बयानों का जो आदान प्रदान हो रहे हैं, उससे लोग आइडिया लगा लेते हैं कि भाई ये गठबंधन जो है अब ज़्यादा लंबा चलने वाला नहीं है। उसी के आधार पर ये मानते चले थे कि निर्दलीय को बुलाया है तो कोई ना कोई दाल पक रही है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। वो एक शिष्टाचार भेंट और अगर राजनीतिक आदमी मीटिंग होती है तो स्वाभाविक राजनीतिक बातें होंगी, तो इसी प्रकार की कोई बात नहीं थी। वहाँ पर प्रदेश की सरकार के बारे में, हरियाणा प्रदेश का विकास कैसे ज़्यादा से ज़्यादा हो, कैसे और सुधार हो, कैसे डेवलप हो, उसके बारे में चर्चा हुई।
तो आप चार निर्दलीय विधायक थे, आज सुना है हिलोपा के गोपाल कांडा जी भी मुलाकात करने गए हैं मिलने, तो इससे चर्चाएं तो ऑब्वियस होती हैं कि चर्चाएं तो होंगी।
स्वाभाविक है, जब क्योंकि माहौल ऐसा है तो इस टाइम उसमें और चार चांद लग जाते हैं कि भाई ऐसा क्यों हो रहा है, इसमें कुछ न कुछ है, तो स्वाभाविक है चर्चा होनी। तो लेकिन मैं कहता हूँ इसमें ऐसी कोई बात नहीं है।
तो आप मानते हैं कि जेजेपी BJP का जो गठबंधन है, आपके हिसाब से, आप निर्दलीय हैं, आपका तो कोई पार्टी इन्फ्लुएंस भी नहीं है, कि लगता है कि ये पूरा पाँच साल का निकालेगा?
ऐसा है कि फ़िलहाल ऐसा नहीं लगता, क्योंकि जिस प्रकार के आपस के अंदर विरोध आभास प्रकट हो रहा है, उसे नहीं लगता है कि गठबंधन लंबा चलेगा।
नहीं लगता, बिल्कुल।
मुझे नहीं लगता कि शायद असंभव है ये पूरे पाँच साल करेगा।
तो इसका मतलब ये लग रहा है, वैसे राजनीतिक विषय के भी मानते हैं कि जो लोकसभा के चुनाव के आसपास या उससे पहले भी चीज़ें बदल सकती हैं।
कोई ज़रूर नहीं, लोकसभा पहले भी हो सकता है, लोकसभा बाद में भी हो सकता है, लेकिन ये ज़रूर है कि पूरा पाँच साल तो गठबंधन नहीं चलेगा, जैसे हालात परिस्थिति उसके अनुसार।
तो ये मान के चलें, अगर मान लो ये गठबंधन टूटता है, क्योंकि आप लोगों का कम से कम छः निर्दलीय विधायकों का ऑलरेडी समर्थन है सरकार को, वो समर्थन एज इट इज़ जारी रहेगा।
ऐसा है, वो तो एज इट इज़ पहले भी था, अभी भी है, आगे भी रहेगा। सरकार को अगर गठबंधन टूट जाता है तो बहुमत के लिए कोई दिक्कत नहीं है। अड़तालीस विधायक हैं, इकतालीस BJP के हैं, छः सात निर्दलीय हैं, गोपाल कांडा जी हैं, तो कुल मिला के अड़तालीस विधायकों का समर्थन आज भी जेजेपी से अलग हो, आज भी प्राप्त है।
तो मान के चलें कि जो आपकी बातचीत हुई वो हरियाणा के हितों को लेकर, हरियाणा के विकास को लेकर हुई और राजनीतिक इसमें कोई चर्चा नहीं।
ऐसे राजनीतिक चर्चा होती है, जब बैठते हैं राजनीतिक आदमी बैठते हैं तो राजनीति की बात भी चलेंगे। तो ये मैंने खुद कहा था कि भाई जनता इस एंगल से देख रही है कि ये जेजेपी और BJP का गठबंधन अब नहीं चलना चाहिए, क्योंकि जो जेजेपी की जो कार्यशैली है उससे लोग दुखी हैं और उसका खामियाजा कहीं ना कहीं नुकसान नुकसान BJP को भी उठाना पड़ रहा है। इसलिए समय से पहले ही पाल बांधे जाए, जितना भी जल्दी हो सके इसका किनारा करके जनता की भावना के अनुरूप सरकार ने काम करना चाहिए।
तो कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें जो पिछले समय में हुई हैं, चाहे वो कोविड के टाइम में, आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, कई चीज़ें हैं जिसकी जांच हो रही है, जांच हुई नहीं, रिपोर्ट आई नहीं, तो वो कहीं ना कहीं जेजेपी के ऊपर जो जिस तरीके के शराब घोटाले वाले आरोप थे या जो बातें थी, वो चीज़ें भी हैं जो लोगों के मन में कहीं ना कहीं जो दोनों के बीच की जो गठबंधन है वो कहीं ना कहीं उसमें असर पड़ता दिखाई दे रहा है।
ऐसा है कि चाहे कोई भी हो, और जब कोई बात आती है, इंक्वायरी होती है, तो लोगों का ज़रूरी है शक शंका पैदा होनी, और वास्तविकता लोग चाहते हैं कि जो भी हो उसका पारदर्शिता हो, किसी प्रकार का कोई लुका छिपी का खेल ना हो, कोई जनता के पैसे का शोषण ना हो, जनता के भलाई का रास्ता बंद ना हो। तो इसलिए जितने भी केस हैं या जो भी सरकार की इंक्वायरी चल रही है, जो पेंडिंग है, वो तो सरकार का काम अपने हिसाब से करेगी, उसका गठबंधन से कोई संबंध नहीं होना चाहिए।
तो सर, एक आखिरी सवाल है, एक विश्लेषक के तौर पर, एक राजनीति में आप हैं, अगर ये BJP जेजेपी का गठबंधन टूटता है, आपको लगता है इसका असर दोनों पार्टियों पे, चाहे BJP हो जेजेपी हो, इनका आने वाले चुनाव में दोनों पे कोई नेगेटिव या पॉजिटिव असर होने वाला?
ऐसा है, अगर गठबंधन आज टूट जाता है मेरे हिसाब से इससे BJP को कोई नुकसान नहीं होगा, BJP को पच्चीस परसेंट लोगों का फायदा होगा, क्योंकि जिन लोगों ने जेजेपी को वोट दिया था वो लोग आज अपने आप को ठगा हुआ महसूस करते हैं कि हमने गलत फैसला कर दिया, और उस उसके कारण लोग भी चाहते हैं कि ये गठबंधन टूटे और जेजेपी सरकार से बाहर हो। इनको सबक सिखाने जनता ने मन बना चुकी है, तो वो चाहते हैं कि ये बाहर हो और इन्होंने जो हमारे को धोखा दिया या हमारे साथ जाति करी या हमारा का जो विश्वास जो तोड़ा, उसको जो है ना इनको सबक मिलना चाहिए। और ये आने वाले टाइम में मैं जहाँ तक समझता हूँ इलेक्शन के अंदर देखने को भी मिलेगा।
जी बिल्कुल, 2019 में वैसे भी BJP के खिलाफ ही लड़ा था जेजेपी ने।
हाँ, BJP ने भी खिलाफ चुनाव लड़ा था तो स्वाभाविक है कि उसका असर भावना के अनुरूप जब कोई काम नहीं होता तो लोगों का नाराज़ होना स्वाभाविक है। तो कहीं ना कहीं इसका खामियाजा जेजेपी पार्टी को सहना पड़ेगा।
तो ये थे सोमवीर सांगवान जी, जिनका साफ कहना है कि अगर BJP समय रहते कदम उठाती है, ये गठबंधन टूट भी जाता है तो BJP पर इसका कोई असर नहीं होने वाला है। हालांकि अगर ये ज़्यादा लंबा खींचती है चीज़ें तो शायद इसका असर भी हो सकता है, लेकिन इनका साफ कहना है कि अगर समय पे चीज़ें हुई तो BJP को निश्चित तौर पर ही इसका फ़ायदा होगा। भूपिंदर जिष्टू, कैमरा पर्सन किशन के साथ, ईटीवी भारत, चंडीगढ़।